वंदे मातरम, मैं Vijay Thakre आपका स्वागत करता हूं Step Up Academy पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं class 12th के जो स्टूडेंट है, मैं लेके आया हूं कुछ खास आपके लिए, क्योंकि एग्जाम आ गए पास और तैयारी होगी बिंदास। बट इसके लिए करना पड़ेगा मेहनत बहुत ज्यादा। हमें क्या करेंगे भाई, तो हमारी स्ट्रैटेजी स्टार्ट हो चुकी है अब ट्वेल्थ बोर्ड की। ट्वेल्थ बोर्ड के लिए हम लोग लेके आए हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, जो कि Macroeconomics के चैप्टर नंबर 2 के है, बेसिक कॉन्सेप्ट्स के है। चलिए तो सफरनामा स्टार्ट करेंगे भाई, समय रहेगा कम, थोड़ी सी स्पीड रखेंगे हम लोग ज्यादा। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन सफरनामा है आज हमारा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number 1, distinguish between factor income and the transfer receipt, या ट्रांसफर इनकम हम लोग बोल सकते हैं, यहाँ पे कोई इशू नहीं है। फैक्टर इनकम दिमाग में रखो, वो सारा पैसा जो मेहनत करने के बदले में मिले उसको बोलते हैं हम लोग फैक्टर इनकम। वो सारा पैसा जो बिना मेहनत करे मिले उसको बोलते हैं हम लोग ट्रांसफर इनकम। मतलब बिना रेंडरिंग करे सर्विसेज अगर पैसा मिल रहा है तो that is known as transfer income. चलिए डिस्टिंग्विश बिटवीन है तो इसका बेस होना जरूरी है, बिना बेस के डिस्टिंग्विश नहीं होता या डिफरेंस नहीं होता। पहला मीनिंग की हम लोग बात करते हैं, factor income it refers to the income received by factors of production. एक ऐसे इनकम रिसीव्ड होना जो कि कहीं ना कहीं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन में इन्वॉल्व है, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्राइज में इन्वॉल्व है। For rendering factor services in the production process. किसमें भाई, भाई ये कहां उलझे हुए हैं, तो ये प्रोडक्शन प्रोसेस में उलझे हुए हैं। किसके थ्रू उलझे हुए हैं, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन। और फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन कितना होता है भैया, चार, लैंड, लेबर, कैपिटल और एंटरप्राइज। चलिए हम लोग बात करें यहाँ पे ट्रांसफर रिसिप्ट की या ट्रांसफर इनकम की। It refers to income received without rendering any productive services in return. ऐसा कोई भी पैसा जो बिना सर्विसेज के मिल रहा है उसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे ट्रांसफर रिसिप्ट या ट्रांसफर इनकम। नेचर की बात करें कि नेचर कैसा होगा भैया फैक्टर इनकम का, it is included in both national income and the domestic income. इसको दोनों ही जगह इंक्लूड किया जा सकता है, National Income में भी किया जा सकता है और डोमेस्टिक इनकम में भी किया जा सकता है। कारण क्या है, क्यों? क्योंकि ये मेहनत की कमाई और National Income और डोमेस्टिक इनकम दोनों में ही मेहनत की कमाई को जोड़ा जाता है, फ्री की कमाई को नहीं जोड़ा जाता। It is neither included in the national income nor in the domestic income. ना तो ये National Income में जुड़ सकता है, ना तो ये डोमेस्टिक इनकम में जुड़ सकता है। कॉन्सेप्ट की अगर हम लोग बात करें, it is an earning concept. तो फैक्टर इनकम में कहीं ना कहीं पैसा जाके कमाना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है। बट जैसे ही हम लोग ट्रांसफर रिसिप्ट पे आते हैं या हम लोग बात करते हैं ट्रांसफर इनकम की, तो ये कहलाता है it is a receipt concept. यहाँ पे पैसा मिलेगा तो, बट यहाँ पे कोई रेंडरिंग सर्विसेज नहीं करनी है, मतलब बिना मेहनत के भी दोस्तों आपको यहाँ पे पैसा मिलेगा ही मिलेगा। आगे हम लोग बात करते हैं भाई नेक्स्ट हमारे कुछ और बेसिस है। रिसिपेंट की बात करें, इससे किसका फायदा होगा दोस्तों, तो फैक्टर इनकम बोलता है it is received by the factors of production, land, labour, capital and enterprise. इनको पेमेंट जो मिलेगी किस फॉर्म में मिलेगी, तो लैंड वाले को मिलेगा रेंट, लेबर को मिलेगी यहाँ पे वेजेस, कैपिटल वाले को मिलेगा यहाँ पे इंटरेस्ट और एंटरप्राइज वाले को मिलेगा यहाँ पे भाई प्रॉफिट। ट्रांसफर रिसिप्ट की बात करें, it is generally received by the household and the government. ये हाउस होल्ड को जनरली मिलेगा और हाउस होल्ड जो है किस फॉर्म में मिलेगा भाई, तो ये मिलेगा या तो स्कॉलरशिप के फॉर्म में जो कि स्टूडेंट्स को मिलने वाला है, या तो ये मिलने वाला है किसको, ओल्ड एज वालों को जो कि 60 प्लस हो चुके हैं, सीनियर सिटीजन की कैटेगरी में आ गए हैं, तो उनको ये मिलेगा with the help of pension.
एग्जाम्पल की हम लोग बात करें तो फैक्टर इनकम में रेंट, वेजेस, इंटरेस्ट और प्रॉफिट, ये चारों चीजें आती है। और ट्रांसफर रिसिप्ट में बात करें तो स्कॉलरशिप आता है, ओल्ड एज पेंशन आता है, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस जो है वो ट्रांसफर इनकम या ट्रांसफर रिसिप्ट का पार्ट यहाँ पे होता है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, थ्री टू फोर मार्क्स में एग्जाम में टीचर देने वाली है, तो इसको रट लो, घोट लो और समझ लो दोस्तों। चलिए क्वेश्चन नंबर टू जो आता है, distinguish between intermediate product, या तो मैं बोल सकता हूं intermediate goods and final product, give example. अब दिमाग में यह बैठा लो कि इंटरमीडिएट गुड्स वो सारे गुड्स होते हैं जिसपे बार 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 प्रोसेसिंग आप कर सकते हो। फाइनल गुड्स वो गुड्स होते हैं जिसपे फर्दर प्रोसेसिंग नहीं हो सकती, ये बात बैठा लो। बट दोनों ही गुड्स उसके नेचर पे डिपेंड करते हैं कि सेम गुड इंटरमीडिएट गुड्स भी हो सकता है, सेम गुड्स जो है हमारा फाइनल गुड्स भी हो सकता है। जैसे मान लेते हैं कि एक ब्रेड सेलर है, तो ब्रेड सेलर के लिए ब्रेड बेचना उसके लिए फाइनल गुड्स की तरह है, बट सैंडविच वाले के लिए सेम ब्रेड जो है वो यहाँ पे इंटरमीडिएट गुड्स है। तो सेम टाइम पे सेम कमोडिटी जो है वो इंटरमीडिएट भी हो सकती है और फाइनल भी हो सकती है, बट ये डिपेंड करता है उसके यूज पे, ठीक है ना। तो ये कॉन्सेप्ट समझ में आ चुका होगा आप लोगों के। चलिए इसको हम लोग समझने की कोशिश करें, बेसिस की बात करें तो सबसे पहले मीनिंग की बात करते हैं। Final goods, final goods refers to those goods which are used either for consumption और फॉर इन्वेस्टमेंट। तो फाइनल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो कि डायरेक्टली यूज करने के लिए खरीदे जाते हैं, उसको बोला जाता है फाइनल गुड्स। इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स की बात करें, intermediate goods refers to those goods which are used either for resale और for further production in the same year. दोनों एक ही बात करी गई है। तो इंटरमीडिएट गुड्स जो है वो गुड्स होते हैं जिसपे अभी भी फर्दर प्रोडक्शन बाकी है, मतलब अभी इसको बार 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 रीसेल किया जाएगा। That's why it is known as intermediate product या इंटरमीडिएट गुड्स। आगे हम लोग बात करते हैं नेचर की, किस तरीके का नेचर रहेगा इसका। They are included in both national and the domestic income, ये दोनों में ही ऐड किया जाएगा, National Income में भी और डोमेस्टिक इनकम में भी। इंटरमीडिएट गुड्स की बात करें तो इसको नहीं किया जा सकता, क्यों? क्योंकि ये फाइनल फॉर्म में नहीं आया है। They are neither included in national income nor in the domestic income. क्यों? क्योंकि अगर ये सेल हो जाता तो इसको हम लोग कंसीडर करते हैं, बट अभी फाइनल गुड्स की कंडीशन में हम लोग इसको नहीं रख सकते। आगे हम लोग बात करते हैं डिमांड क्या होगी भाई। तो डिमांड बोलता है they have direct demand as they satisfy the wants directly. क्यों? क्योंकि इसको हम लोग बोलते हैं रेडी टू यूज, मतलब सीधे ओपन किया और यूज कर लिया। इस तरीके से जो गुड्स होते हैं वो फाइनल गुड्स होते हैं। बट अगर हम लोग इंटरमीडिएट प्रोडक्ट की बात करें या इंटरमीडिएट गुड्स की बात करें, they have a derived demand as their demand depends on the demand for the final good. Intermediate goods आगे चल के बनेंगे फाइनल गुड्स, मगर इसको देखा जाए तो इस पे हमेशा प्रोसेसिंग चलती रहेगी दोस्तों।
वैल्यू एडिशन की बात करें, they are ready for use by their final user such that no value has to be added to the final goods. तो यहाँ पे कोई भी चीजें ऐड ऑन नहीं की जा सकती, इसीलिए इसको फाइनल गुड्स कहा जाता है। They are not ready for use such that some value has to be added to the intermediate goods. मतलब अभी बहुत सारी चीजें इसमें ऐड करना दोस्तों बाकी है, इसीलिए इसका नामकरण क्या कर दिया आप लोगों ने, इंटरमीडिएट गुड्स या इंटरमीडिएट प्रोडक्ट। ओके, चलिए आगे बात करते हैं हम लोग प्रोडक्शन बाउंड्री की। तो फाइनल प्रोडक्ट जो है उसमें प्रोडक्शन बाउंड्री किस तरीके से काम करती है, they have cross the production boundary, मतलब अब उसमें आपको ज्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है। इंटरमीडिएट प्रोडक्ट बोलता है they are still within the production boundary, ये अभी भी कहीं ना कहीं किसमें अभी इन्वॉल्व है भाई, प्रोडक्शन बाउंड्री में इन्वॉल्व है, मतलब इस पे प्रोसेसिंग अभी भी चल रही है दोस्तों। एग्जाम्पल की बात करें, milk purchase by the household for consumption, car purchase as an investment. तो उनने अपने पर्सनल यूज के लिए जो भी चीजें ली वो सब फाइनल गुड्स में आएगी। But milk used in dairy shop for resale, अगर यहाँ पे ये शॉपकीपर होता और ये मिल्क परचेज करके आता तो सेम मिल्क जो होता वो इंटरमीडिएट गुड्स हो जाता। Coal used in factory for further production, और कोल यूज करना है भैया फैक्ट्री में किसके लिए भाई, फर्दर प्रोडक्शन के, तो ये इंटरमीडिएट गुड्स का पार्ट है। क्यों? क्योंकि ये दूसरे गुड्स को बनने में सपोर्ट कर रहा है, ना कि इसको खुद ही कोई डायरेक्टली यूज कर रहा है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है हमसे, machine purchase is always a final goods. Machine जो है वो हमेशा फाइनल गुड्स होनी चाहिए, क्योंकि मशीन जो है वो अपने आप में प्रोडक्शन करती है फाइनल गुड्स का। Do you agree, give reason for your answer. ठीक है भैया, आंसर बताइए हम लोगों को अगर आप लोग इस बात से सहमत हैं तो। Whether machine is a final goods or it depends on how it is being used and used. अब मशीन का क्या यूज कर रहे हो, ऐसी भी बहुत सारी मशीन्स है जो कि सपोर्टिव सिस्टम में काम करती है बट वो मेन मशीन नहीं होती। तो अब आप मशीन को फाइनल गुड्स डायरेक्टली नहीं कह सकते क्योंकि ये उसके यूज पे डिपेंड करता है कि किस तरीके से उसका यूज हो रहा है। If machine is bought by a household then it is a final goods. अगर उसको हाउस होल्ड ने खरीदा तो ये फाइनल गुड्स हो सकती है। क्यों? क्योंकि उसको वो फर्दर रीसेल नहीं करने वाला है। हाँ, रीयूज तो करेगा भाई, बार बार इस्तेमाल करेगा, नहीं तो आप बोलोगे सर रीयूज भी नहीं करेगा। नहीं, रीयूज तो करेगा, रीसेल नहीं करेगा, मतलब उससे वो प्रॉफिट अर्न करने के लिए उसने नहीं खरीदा है। If machine is bought by the firm for its own use then also it is the final goods. But अगर मान लेते हैं फर्म ने अपने लिए यूज करने के लिए खरीदी तो भी ये फाइनल गुड्स है। If the machine is bought by a firm for resale then it is an intermediate goods. तो यहाँ पे ये समझ में आया कि किसी भी प्रोडक्ट के यूज पे डिपेंड करता है कि then it is treated in the category of intermediate goods और द फाइनल गुड्स। तो ये आप पे डिपेंड करता है दोस्तों कि यूज पे डिपेंड होगा पूरा का पूरा सिस्टम यहाँ पे। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पे।
Which of the following expenditure incurred are on intermediate product and which are on the final goods? You must state your reason for your answer. जो भी आप बता रहे हैं उसका रीजन देना जरूरी है। Purchase of tickets for train journey by an individual, purchase of eatables by a firm, purchase of a car by employer for office use for his employees. चलिए इसका रीजन बताएंगे भैया हम लोग यहाँ पे। Purchase of ticket for train journey by an individual, खुद ने अपने ट्रैवलिंग करने के लिए इसको खरीदा, अब ये इसको ट्रांसफर नहीं कर सकता क्योंकि ये आपने खरीदी है, तो इसको ट्रांसफर नहीं किया जा सकता। Final goods are referred to as those goods which do not require further processing. ये टिकट अपने आप में दोस्तों फाइनल गुड्स है। These goods are also known as consumer goods, इसको हम लोग कंज्यूमर गुड्स भी कह सकते हैं, and are produced for the purpose of direct consumption by the end consumer. अब यहाँ पे क्या कर रहा है, ये जो गुड्स बनाए गए हैं डायरेक्टली कंजप्शन के लिए बनाए गए दोस्तों। Intermediate goods are referred to as those goods that are used by businesses in the producing goods और सर्विसेज। और यहाँ पे ये बोल रहा है कि अगर इंटरमीडिएट गुड्स की बात करेंगे तो वो सारे गुड्स जो दूसरे गुड्स को या दूसरी कंपनीज को या दूसरे इंडिविजुअल्स को सपोर्ट करते हैं, क्या करने में दोस्तों, ये फर्दर प्रोसेसिंग में सपोर्ट करते हैं। उन सारे गुड्स को हम लोग यहाँ पे इंटरमीडिएट गुड्स की कैटेगरी में रख सकते हैं। परचेज ऑफ ईटेबल्स की हम लोग बात करें तो परचेज ऑफ ईटेबल जो है ये भैया कहीं ना कहीं इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इस पे फर्दर प्रोसेसिंग आप कर सकते हो। फाइनल प्रोडक्ट की हम लोग बात करें तो purchase of a car by an employer for the office use by his employees, ये जो है फाइनल प्रोडक्ट है। क्यों? क्योंकि इसमें अब आप फर्दर कोई चेंजेस नहीं चाहते हो, इसीलिए इसको फाइनल प्रोडक्ट हम लोग मान लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव स्क्रीन पे आ चुका है, कहता है discuss the meaning of consumption goods and the capital goods. तो कंजप्शन वो गुड्स का कंजप्शन करना जो कि आपकी नीड्स और डिजायर्स को फुलफिल करे, उसको बोलते हैं दोस्तों कंजप्शन गुड्स। कैपिटल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो फर्दर प्रोसेसिंग में हेल्प कर रहे हैं भैया, आगे बढ़ते चल रहे हैं और हेल्प करते हुए चल रहे हैं दूसरे गुड्स की, तो उनको बोलेंगे हम लोग दोस्तों यहाँ पे कैपिटल गुड्स। चलिए समझते हैं। Final goods can be classified into two groups. Final goods को हम लोग दो भागों में बांट रहे हैं, कंजप्शन गुड्स और कैपिटल गुड्स। ये देखिए आपको फ्लो चार्ट थोड़ा इस तरीके से याद करना पड़ेगा, ट्रिपल सी। कैसे याद कर लिया भैया? ट्रिपल सी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Consumption goods refers to those goods, वो goods which satisfy the wants of the consumers directly, वो कंज्यूम करने के बाद आपकी वांट्स जो होगी डायरेक्टली सेटिस्फाई हो जाएगी। For example bread, butter, shirt, pant, television, furniture, ये सारे गुड्स जो है किसमें आते हैं दोस्तों? कंजप्शन गुड्स में आते हैं। क्यों? क्योंकि आपकी डायरेक्टली जो है नीड्स को क्या करेंगे दोस्तों, फुलफिल करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। Consumption goods can further be subdivided into अलग अलग कैटेगरी, मतलब फ्यू कैटेगरीज। कैसी है भाई? सबसे पहला ड्यूरेबल गुड्स, वो सारे गुड्स जो लगभग लगभग तीन या तीन साल से ज्यादा आपको सर्विसेज दे पाए उनको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे ड्यूरेबल गुड। ड्यूरेबिलिटी मतलब समय ज्यादा देना, समय ज्यादा तक के आपके साथ रहना, मतलब ज्यादा समय तक के आपके साथ रहेंगे तो वो सब इसमें आता है। किसमें? ड्यूरेबल गुड्स में। टेलीविजन, वॉशिंग मशीन, ये सब किसमें आएंगे दोस्तों? ड्यूरेबल गुड्स में। It refers to those goods which can be used again and again. ऐसे गुड्स जो क्या कर सकते हैं हम लोग अगेन एंड अगेन, मतलब बैक टू बैक उसको बार बार यूज किया जा सकता है, उसको हम लोग यहाँ पे लेते हैं ड्यूरेबल गुड्स में। Over a considerable period of time, but एक पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम में इसको यूज करेंगे हम लोग, इसको बोलते हैं लगभग तीन या तीन साल से ज्यादा वो गुड्स होते हैं ड्यूरेबल गुड्स की कैटेगरी में। For example television, refrigerator etcetera, तीन या तीन साल से ज्यादा आप यूज करेंगे, इससे कम तो इस्तेमाल करेंगे ही नहीं। सेमी ड्यूरेबल मतलब ड्यूरेबल का आधा, लगभग एक या डेढ़ साल अगर आप यूज कर पाए तो उसको बोलेंगे सेमी ड्यूरेबल। कैसे? Goods which can be used for limited period of time, बहुत ही कम समय, मतलब लगभग एक साल डेढ़ साल, ठीक है। Are termed as semi-durable goods. These goods have life span of around one year, लगभग एक साल या एक से डेढ़ साल चल पाए। For example clothes, crockery, shoes, ये सारी चीजें जो है किसमें आती है दोस्तों? सेमी ड्यूरेबल गुड्स में आती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नॉन ड्यूरेबल गुड्स की बात करें। नॉन ड्यूरेबल मतलब जिसमें बहुत ही कम समय मिले आपको इस्तेमाल करने का। जैसे मान लेते अभी मैंने बिस्किट का पैकेट खोला, सारे दोस्त बैठे हुए, खत्म, एक मिनट लगेगा खत्म हो जाएंगे, तो इसको बोलेंगे हम लोग नॉन ड्यूरेबल गुड्स। जिसमें बहुत ही कम समय में चीजें खत्म हो जाए उसको बोलते हैं non durable goods. Goods which are used up in a single act of consumption, एक ही बार ओपन किया और खत्म हो गया पैकेट का बिस्किट, इसको बोलते हैं single act of consumption. Are known as non durable goods. These goods can not be use more than once, एक से ज्यादा बार आपके इस्तेमाल नहीं कर सकते। Such that they lose their identity in the single act of consumption, एक बार अगर वो ओपन हुआ तो वो खत्म होगा, इसमें सिंगल यूज कर सकते हो आप, डबल यूज उसको नहीं कर सकते। For example milk, bread, food grains, papers etcetera, ये सारी चीजें जो है एक ही बार यूज करने पे खत्म हो जाती है दोस्तों। आगे हम लोग बात करें यहाँ पे अगर सर्विसेज की, तो services refers to non material goods. Services अपने आप में क्या होते हैं? नॉन मटेरियल गुड्स होते हैं, which directly satisfy the human wants. कहीं ना कहीं वो क्या करती है? ह्यूमन वांट्स को सेटिस्फाई करती है। बट यहाँ पे चीजों को आपको परचेज नहीं करना है, चीजों का यूज करना है। जैसे ट्रेन की टिकट लेके ट्रेन में ट्रेवल करना है, ट्रेन को खरीदना नहीं है, तो आप सर्विस ले रहे हो दोस्तों यहाँ पे। दे आर इंटेंजिबल एक्टिविटीज, मगर वो दिखती नहीं है दोस्तों। They can neither be seen nor touch, ना तो वो दिखेगी ना तो आप उसको क्या कर सकते हो दोस्तों यहाँ पे टच कर सकते हो। For example services of the teachers, doctors, banks etcetera, ये सारे के सारे ऐसे फील्ड है जो दिखते नहीं है बट आपके काम आते हैं। अब हम लोग बात करते हैं कैपिटल गुड्स की। आर दोज गुड्स, मगर ये अपने आप में फाइनल गुड्स होंगे। क्यों? क्योंकि ये रेडी टू यूज है और दूसरी चीजों के प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं, which help in the production of other goods and services. For example plant and machinery, equipment etcetera. तो ये सारी चीजें जो है कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट करती है दूसरे गुड्स की मैन्युफैक्चरिंग में। Some points about, about the capital goods. Capital goods generally monetary term में थोड़ा सा हाई वैल्यू के होंगे। जनरली कैपिटल गुड्स में डेप्रिसिएशन भी आप लगा सकते हो। चलिए एक एक हम लोग इसकी खासियत समझते हैं। They are used in further future for productive purposes and have expected lifetime of the several years. मतलब डेप्रिसिएशन लगा सकते हो, क्यों? क्योंकि ये जो एसेट्स है, ये जो गुड्स है, वो बहुत सालों तक के आपके साथ रहने वाला है।
They do not lose their identity, मगर इनकी आइडेंटिटी लूज नहीं होती in the production process such that they do not get merge in the process of production. इसीलिए यहाँ प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन में इसको मर्ज नहीं किया जाता, ये प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन में हमेशा हेल्प करते हुए चलता है। They need repairs और replacement over time as they depreciate over a period of time. उसको रिपेयर की जरूरत पड़ती है, क्यों? क्योंकि धीरे धीरे करके डेप्रिशिएट होते चला जाता है, मतलब कम या खत्म होते चला जा रहा है। Wear and tear and the obsolescence के ये कारण होता है दोस्तों, ठीक है। They have derived demand as their demand is derived from the demand for other goods which they are helped to produce. यहाँ पे बोलता है कि दूसरे गुड्स को प्रोड्यूस करने के लिए इनकी जरूरत होगी, इनके बिना वो दूसरा गुड नहीं बन सकता, इसीलिए कहीं ना कहीं इनकी डिराइव्ड डिमांड होगी। लोग इसको चाहेंगे कि ये इसके पास हो ताकि ये जो चीज़ें बन रही है वो जल्दी बन पाए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये मशीन्स है और ये दूसरी चीज़ को बनाने में हेल्प करती है, कम समय में ज़्यादा प्रोडक्शन कर पाती है। तो ये सारी कहानियां हैं कैपिटल गुड्स की। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये बोलता है distinguish between consumer goods and capital goods, which of these are final goods. इन दोनों में से बताना है कि इसमें से फाइनल गुड्स कौन से हैं। तो क्वेश्चन हम लोगों को पूरा यहाँ पे क्लियर हो चुका था और अब हम लोग आ जाते हैं भैया इसके आंसर पे। तो हमें पता है कि किसी भी चीज़ का अगर डिफरेंस बिटवीन की हम लोग बात करते हैं तो वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी बेस पे डिफरेंस बिटवीन क्रिएट होता है। उस बेस को कहा जाता है बेसिस। जो दो टॉपिक है हमारे डिफरेंस बिटवीन के वो है कंज्यूमर गुड्स और कैपिटल गुड्स। तो दिमाग में ये रखें हम लोग कि कंज्यूमर गुड्स का मतलब क्या होता होगा, वो सारे गुड्स जो हमारी नीड्स या तो हमारे डिजायर्स को फुलफिल करते हैं उनको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे कंज्यूमर गुड्स। दूसरा कैपिटल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो किसी गुड्स की प्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। For example sewing machine, sewing machine जो होती है रॉ मटेरियल को यूज करती है और फिनिश प्रोडक्ट बनाने का यहाँ पे काम करती है। तो इस तरीके से और भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिसके बेसिस पे हम लोग यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट कर सकते हैं। सबसे पहला point satisfaction of the human wants. अब ये गुड्स बनाने से कौन सेटिस्फाई होगा, कंज्यूमर गुड्स बनाने से ज्यादा सेटिस्फाई होगा या तो कैपिटल गुड्स बनाने से ज्यादा सेटिस्फाई होगा। These goods satisfy human wants directly. अब ये जो गुड्स है ये डायरेक्टली ह्यूमन वांट्स को क्या करता है दोस्तों, सेटिस्फाई करता है। So such goods have direct demand, इसीलिए इनकी डिमांड जो है वो हमेशा मार्केट में डायरेक्ट रहेगी, मतलब बंदा सीधे जाएगा डायरेक्टली उन चीजों को यहाँ पे परचेज करेगा। यहाँ पे कैपिटल गुड्स में जब हम लोग बात करते हैं, such goods satisfy human wants indirectly करेगा तो, मगर क्या करेगा, इनडायरेक्टली करेगा, मतलब रॉ मटेरियल अगर किसी को मिल जाए तो वो उससे डायरेक्टली सेटिस्फाई नहीं होगा, बट यही उसको अगर फिनिश गुड्स मिल जाए तो वो सेटिस्फाई हो जाएगा। इसीलिए कैपिटल गुड्स जो है आपको सेटिस्फाई तो करेगा बट इन इनडायरेक्टली फॉर्म करेगा। आगे बात करते हैं, so such goods have derived demand. इसके कारण यहाँ पे इनकी जो डिमांड होती है इसको हम लोग डिराइव्ड डिमांड कहते हैं और कंज्यूमर गुड्स में जो डिमांड होती है उसको हम लोग डायरेक्ट डिमांड यहाँ के कहते हैं।
अगर हम लोग प्रोडक्शन कैपेसिटी की बात करें तो कौन से गुड्स ज्यादा प्रोड्यूस किए जाते हैं, कौन से गुड्स कम प्रोड्यूस किए जाते हैं। They don't promote production capacity. Consumer goods में प्रोडक्शन कैपेसिटी का कोई लेना देना नहीं होता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे डायरेक्टली हम लोग फाइनल गुड्स को परचेज करते हैं। बट जैसे ही कैपिटल गुड्स पे हम लोग आते हैं तो they help in raising production capacity. क्यों? क्योंकि इनका काम ही है प्रोडक्शन में हेल्प करना और प्रोडक्शन ज्यादा से ज्यादा करना। तो ये दो डिफरेंस के बाद हम लोग तीसरे डिफरेंस पे आते हैं, एक्सपेक्टेड लाइफ। कौन से गुड्स में ज्यादा समय मिलेगा आपको या ज्यादा समय तक के उसको हम लोग सेल परचेज कर सकते हैं। तो कंज्यूमर गुड्स जो है, most of the consumption goods except durable goods have limited expected life. अगर ड्यूरेबल को हटा दे तो सारे गुड्स की जो लाइफ होती है वो ड्यूरेबल लाइफ होती है। और यहाँ अगर ड्यूरेबल गुड्स की बात करें हम लोग यहाँ पे, तो ड्यूरेबल गुड्स वो गुड्स होते हैं जो लगभग लगभग तीन या तीन साल से ज्यादा आपके काम आ जाए, उसको हम लोग दोस्तों यहाँ पे बोलते हैं durable goods. For example television, for example laptop, for example refrigerator, washing machine, ये लगभग लगभग आपके पास तीन या तीन साल से ज्यादा चल पाते हैं दोस्तों। जैसे ही हम लोग कैपिटल गुड्स पे आते हैं तो capital goods generally have an expected life of more than one year. Capital goods को अगर हम लोग देखें तो लगभग लगभग एक साल से ज्यादा उसकी लाइफ होती है। दूसरी बड़ी बात यह है, ये वैल्यूएबल चीज होगी, मतलब यहाँ पे इसकी एक तो फिजिकल आइडेंटिटी भी रहेगी, दूसरा यहाँ पे इसकी मॉनेटरी वैल्यू भी ज्यादा रहेगी और इस पे डेप्रिसिएशन भी आप दोस्तों चार्ज कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमें डिफरेंस बिटवीन समझ में आया कि कंज्यूमर गुड्स और कैपिटल गुड्स क्या होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, स्क्रीन पे क्वेश्चन आ चुका है आपके, what is mean by net factor income from abroad, briefly discuss its various component. भाई net factor income from abroad क्या होता है उसको एक हम लोग एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। सबसे पहले बोला गया है नेट, मतलब यहां कोई ना कोई किसी ना किसी तरीके का डिडक्शन हो चुका है। फैक्टर इनकम का मतलब जब भी हम लोग मेहनत करते हैं और मेहनत करने के बदले में जो पैसा मिलता है उसको बोलते हैं फैक्टर इनकम। अब ये लिखा है फ्रॉम अब्रॉड, मगर मेहनत कर रहे हैं मगर वो पैसा दूसरी कंट्री से हमारे पास आ रहा है या हमारी कंट्री से दूसरी के पास जा रहा है, तो उसके लिए हम लोग हो गए अब्रॉड, या हम लोग इसको बोल सकते हैं दोस्तों रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. तो मान लेते हैं कि राम नाम का बंदा यूएसए जाके काम करता है और वो इंडिया पैसा लेके आता है, तो हमारे इंडिया के लिए वो पैसा हो गया फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड। ऐसे ही अगर मान लेते हैं कोई मार्टिन नाम का बंदा है, वो यहाँ पे आता है, इंडिया में आता है, वो पैसा कमा के यूएसए ले जाता है, तो दोनों के लिए ही यूएसए और इंडिया दोनों के लिए फॉरेन कंट्रीज है। तो जो पैसा इन लोग कमा के जाएंगे यहाँ से उनको कहेंगे हम लोग फैक्टर इनकम। बट आया कहाँ से? फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड। क्यों? क्योंकि ये दूसरी कंट्री से आ रहा है दोस्तों, ठीक है। अब इसको हम लोग समझने की कोशिश करें, अगर हमारी कंट्री से ज्यादा पैसा जाता है, मतलब कि मार्टिन ज्यादा पैसा ले जाता है और राम पैसा कम लेके आता है, तो हमारे पास से पैसा ज्यादा गया, पैसा ज्यादा जाना मतलब नेगेटिव। तो यहाँ पे फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड और फैक्टर इनकम टू अब्रॉड दोनों का डिफरेंस निकाला जाएगा, जिसको कहा जाएगा net factor income from abroad. अब ये जो net factor income from abroad है, हमारे यहाँ से ज्यादा पैसे जाने के कारण ये नेगेटिव एनएफआईए हो जाएगा।
इसी को वाइस वर्सा हम लोग बात करें अगर, तो अगर मान लेते हैं कि बाहर से हमारे पास पैसा ज़्यादा आता है, यूएसए से पैसा ज़्यादा आता है और हमारे पास से पैसा कम जाता है, तो हमारा फायदा है इसमें। तो इस कंडीशन में यहाँ जो एनएफआईए है दोस्तों वो हो जाएगा पॉजिटिव। तो इस तरीके से एनएफआईए पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और जीरो एनएफआईए भी हो सकता है, जिसमें दोनों कंडीशन फुलफिल होगी, मतलब फ्रॉम अब्रॉड भी उतना ही है जितना कि टू अब्रॉड है। तो इस कंडीशन को हम लोग बोलेंगे भैया जीरो एनएफआईए। तो चलिए हम लोग यहाँ पे इसको समझने की कोशिश करें। It refers to the difference between factor income received from the rest of the world. एक ऐसा डिफरेंस जो ये बताता है फैक्टर इनकम जो है हम लोगों ने जो भी कमाई है रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से, and factor income paid to rest of the world. India को अगर मैं बेस मानता हूं तो जो पेड किया है और जो हमारे पास आया है उसका जो डिफरेंस है उसको कहा जाता है NFIA. NFIA is equals to factor income earned from abroad minus factor income paid to abroad. तो ये डिफरेंस हमें समझ में आ गया। आगे हम लोग बात करते हैं इसमें कि भाई कंपोनेंट जो है वो क्या-क्या चाहिए हमें, हम समझने की कोशिश करते हैं। Factor income from abroad is the income earned by normal resident of a country from the rest of the world. Normal resident जो rest of the world से पैसा कमा रहा है वो कहलाता है factor income from abroad. Okay, in the form of wages. पैसा आएगा किस फॉर्म में? या तो वेजेस और सैलरीज के फॉर्म में आएगा, रेंट के फॉर्म में आएगा, इंटरेस्ट के फॉर्म में आएगा, डिविडेंड के फॉर्म में आएगा या रिटेन्ड अर्निंग के फॉर्म में आएगा। यहाँ पे दोस्तों आगे बात करते हैं, factor income to abroad is the factor income paid to normal resident of the other countries. जैसे मैंने एग्जांपल दिया था मार्टिन जो पैसा कमा के गया उसको बोलेंगे factor income paid to abroad. किस फॉर्म में जाएगा भाई? मगर ये बंदा जो है वो है non resident. Okay, for their factor services. किसके लिए देना है भैया? फैक्टर सर्विसेज के लिए देना है within the economic territory. But किसमें देना है भैया? इकोनॉमिक टेरिटरी। मतलब जो एरिया हमारी कंट्रोल में होगा, डोमेस्टिक टेरिटरी या इकोनॉमिक टेरिटरी, जहां पे इंसान मतलब कि कोई भी पर्सन, कैपिटल या तो मान लेते हैं कि कोई बंदा जो है वो इजिली मूव कर सकता है। दूसरा इकोनॉमिक टेरिटरी होने के कारण उसका यहाँ पे इस कंट्री में इकोनॉमिक इंटरेस्ट होना चाहिए, मतलब सेविंग, इन्वेस्टमेंट, ये सब एक्सपेंडिचर सब उसको इस देश में करना पड़ेगा, तब जाके वो यहाँ पे क्या करेगा भैया, पैसा अर्न कर पाएगा, तब जाके वो इकोनॉमिक टेरिटरी में यहाँ पे रह पाएगा। तो ये जो बंदा है नॉन रेसिडेंट, यहाँ से ये पैसा लेके जाएगा। तो हम लोगों ने ये समझा कि फ्रॉम अब्रॉड और टू अब्रॉड की कहानी क्या होती है। चलिए तो इसके कैलकुलेशन के हम लोग सबसे पहले ये समझे कि National Income हमेशा ज्यादा होगी, डोमेस्टिक इनकम हमेशा कम होगी। अब अगर बेस हम लोग डोमेस्टिक इनकम को बनाते हैं, हमारी कंट्री के इनकम को बनाते हैं, तो डोमेस्टिक इनकम में अगर मैंने एनएफआईए जोड़ दिया तो National Income बन जाएगा, और National Income में अगर मैंने डिडक्शन लगा दिया तो यहाँ पे डोमेस्टिक इनकम बन जाएगा। तो इस तरीके से चीजें बहुत ही क्लियर हो रही है। अब हम लोग बात करेंगे सिग्निफिकेंस ऑफ एनएफआईए के। NFIA significant to differentiate between domestic income and the national income. अगर आपको फाइंड आउट करना है एनएफआईए तो आप दो चीजों का डिफरेंस निकाल दीजिए। एनएफआईए के लिए आप National Income में से माइनस कर दिए डोमेस्टिक इनकम को, या तो डोमेस्टिक इनकम में से माइनस कर दीजिए National Income को। तो यहाँ पे जो डिफरेंस आएगा वो आएगा एनएफआईए। एनएफआईए may be positive, may be negative और मे बी जीरो।
बट बट आप जब डिफरेंस निकालेंगे तो वो हमेशा पॉजिटिव या नेगेटिव आएगा दोस्तों। In practical estimates domestic income is estimated first. अब हम लोग देखें तो सबसे पहले हम अपनी कंट्री की इनकम को क्या करते हैं, कैलकुलेट करते हैं। And then national income is derived from the domestic income in the following manner. अगर डोमेस्टिक इनकम आ चुका है तो National Income निकालना हमारे लिए बहुत ही और बेहद आसान है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग, यहाँ पे आगे बात करते हैं हम लोग कि इसको फाइंड आउट करने के लिए इसको सिंबॉलिक फॉर्म में हम लोग शो करते हैं। किसको, National Income को। इसका सिंबॉलिक फॉर्म होता है NNP at FC, net national product at factor cost is equals to domestic income को अगर हम लोग लेते हैं तो उसको बोलते हैं हम लोग भाई यहाँ पे एनडीपी एट एफसी। क्या बोलेंगे दोस्तों यहाँ पे NDP at FC. But NNP at FC निकालना है तो क्या करेंगे हम लोग, डोमेस्टिक इनकम में क्या जोड़ेंगे, नेट जो फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड दिया due to contribution of normal resident to production outside the economic territory. तो फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड को क्या कर देंगे, डोमेस्टिक इनकम में हम लोग जोड़ देंगे, माइनस क्या करेंगे, फैक्टर इनकम टू अब्रॉड जो हमारे देश से पैसा जाने वाला है due to contribution of non residents to production inside the economic territory. तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं भैया, यहाँ पे फॉर्मूले की मदद से भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और यहाँ पे डेटा को भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हमें ये समझ में आ गया कि जो National Income है वो ज्यादा होती है, जो डोमेस्टिक इनकम होती है हमेशा कम होती है। दोनों का डिफरेंस होता है उसको हम लोग एनएफआईए कहते हैं। अगर नेशनल में से एनएफआईए को माइनस करेंगे तो डोमेस्टिक आएगी, डोमेस्टिक में अगर जोड़ेंगे एनएफआईए को यहाँ पे क्या आ जाएगा भाई, National Income यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरीके से जो National Income का कॉन्सेप्ट है वो हमें धीरे धीरे करके क्लियर हो रहा होगा दोस्तों। The difference of factor income from abroad and factor income to abroad in terms of net factor income from abroad. तो इन दोनों का जो डिफरेंस है उसको हम लोग टर्म कैसे करते हैं, एनएफआईए, और popularly known as abbreviated as NFIA. Okay, easy language में उसको एनएफआईए बोलना हमें। तो National Income क्या होता है, is equals to domestic income plus NFIA. NFIA में भी पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो। तो यहाँ पे तो ये समझ में आ गया National Income मतलब होता है sir NNP at FC is equals to NDP at FC plus NFIA. यहाँ पे तो क्लियर हो गया। बट आप कह रहे हैं कि एनएफआईए जो है तीनों हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है और जीरो हो सकता है। पॉजिटिव कब, जब हमारे पास ज्यादा पैसा है। नेगेटिव कब, हमारे पास से जब ज्यादा जाए और ज्यादा जाए ना आए तो इसको हम लोग बोलेंगे यहाँ पे zero. NFIA is positive when income earned from abroad is more than income paid to abroad. तो भैया ज्यादा आएगा तो पॉजिटिव होगा और ज्यादा जाएगा तो नेगेटिव होगा। NFIA is negative when income earned from abroad is less than the income paid to abroad. भैया हमारे पास से ज्यादा जाएगा तो हमारा नुकसान है, तो नुकसान होने के कारण एनएफआईए क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे नेगेटिव हो जाएगा। NFIA is zero when income earned from the abroad is equals to the income paid to the abroad. भैया जीरो भी हो सकता है जब दोनों चीजें क्या हो जाएंगी बराबर, मतलब from abroad and to abroad is equal. चलिए तो यहां तक कि हम लोगों को जो National Income है उसका पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझ में आने लग गया है। तो ये कैलकुलेशन तो हम लोगों ने कर लिया, बट हम लोग बात करते हैं कि एनएफआईए में तीन मेन कंपोनेंट होते हैं।
एक एक को समझने की कोशिश करें। There are three main components of NFIA. Number one, net compensation to employees. एक बंदे ने जितना काम किया उसको उसके हिसाब से कितना पैसा मिलना चाहिए उसको बोलते हैं net compensation of employees. It refers to difference between income from work received by resident worker living or employed abroad for less than one year. अब बाहर हमारा बंदा जो भी रह रहा है एक साल से कम, उसकी हम लोग बात कर रहे हैं। And similar payment made to non resident worker staying or employed within the domestic territory. और उनकी बात करें हम लोग जो हमारे देश में रह रहे हैं यहाँ पे, बट एक साल से कम of the country for less than one year. तो इसको हम लोग जो पैसा देने वाले हैं इसको हम लोग नाम देते हैं नेट कंपनसेशन फॉर एम्प्लॉयज। पहली ये ये कंपोनेंट हो गई एनएफआईए की। दूसरी net income from property and entrepreneurship. अगर उस बंदे ने पैसा कमाया काय से, या तो प्रॉपर्टी से या तो एंटरप्रेन्योर। एंटरप्रेन्योर का मतलब वो पर्सन जो कि रिस्क लेना जानता है भाई, ठीक है। It refers to difference between income from property and entrepreneurship in the form of, किस तरीके से उसके पास पैसा आएगा, या तो रेंट में आएगा, इंटरेस्ट में आएगा, या तो वो डिविडेंड के फॉर्म में आएगा। Received by resident of the country. अब ये किसको मिलने वाला है? कंट्री में जो रेसिडेंट रह रहा है उसको मिलने वाला है। And similar payment made to the non resident. अगर जो बंदा बाहर से आ रहा है, बाहर से आके पैसा ले जा रहा है, वो तो हमारा टू रेसिडेंट हो गया, और हमारे पास बाहर से आ रहा है वो तो फ्रॉम रेसिडेंट हो गया। दोनों ही नॉन रेसिडेंट है। यूएसए में जो हमारा राम नाम का बंदा रह रहा है वो वहां के लिए नॉन रेसिडेंट है, और मार्टिन नाम का जो बंदा इंडिया में रह रहा है वो हमारे लिए नॉन रेसिडेंट है। तो इस तरीके से इनकम और प्रॉपर्टी से भी इनके पास पैसा आता है। नेट रिटेन्ड अर्निंग, इसको सबसे इजी लैंग्वेज में समझे तो इसका मतलब होता है सेविंग। सेविंग कब होगी? जब आप इनकम जनरेट करेंगे और एक्सपेंसेस करने के बाद अगर कुछ बच जाए, that is known as saving. It refers to difference between retained earning of resident companies located abroad and retained earning of non resident companies located within the domestic territory of the country. ठीक है, तो आप यहाँ पे जो भी अर्निंग कर रहे हैं उसमें से जो बच जाता है उसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों यहाँ पे retained earning. Retained earning refers to that part of profit which is kept as reserve. कैसे रखना भैया रिजर्व? तो रिजर्व को मैं तो यहाँ पे सेविंग ही बोलता हूं। After paying the corporate tax and the dividend, क्या पे करना है भाई? कॉर्पोरेट टैक्स और डिविडेंड पे करना है। उसके बाद जो बच जाए उसको हम लोग बोलेंगे दोस्तों यहाँ पे नेट रिटेन्ड अर्निंग। और इजी लैंग्वेज में मैंने क्या कहा भैया, इसको हम लोग सेविंग भी बोलते हैं ताकि एग्जाम में आपको याद रहे। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे आता है, question number eight, define intermediate goods. दिमाग में रखो, इंटरमीडिएट गुड्स का मतलब वो सारे गुड्स जो रॉ मटेरियल के तरह काम कर रहे हैं। रॉ मटेरियल पे फर्दर प्रोसेसिंग की जाती है, back to back, back to back processing की जा सकती है। एंड फाइनल गुड्स, और इंटरमीडिएट गुड्स के बाद हम लोग बात करेंगे फाइनल गुड्स की। फाइनल गुड्स वो गुड्स जिसपे फर्दर प्रोसेसिंग नहीं की जा सकती है भाई, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग यहीं पे समझे कि भाई जो मिल्क है, मिल्क सेलर के लिए वो यहाँ पे फिनिश गुड्स है, बट यहाँ पे अगर कोई पनीर बनाने वाला है, कर्ड बनाने वाला, तो उसके लिए रॉ मटेरियल है। तो किसी भी गुड्स के नेचर के हिसाब से उसको हम लोग या तो इंटरमीडिएट गुड्स में ले सकते हैं या तो उसको फाइनल गुड्स में ले सकते हैं। Can milk be an intermediate good? देखो क्वेश्चन पूछ लिया आगे कि जो मिल्क है वो इंटरमीडिएट गुड्स है, आपको तो समझ में आ गया उस पर प्रोसेसिंग हो सकती है। जब प्रोसेसिंग होने के कारण ही दादा क्या कर सकते हो आप, इसको इंटरमीडिएट गुड्स मान सकते हो। बट ऐसे कैसे? Give your reason, give your answer with reason. अब रीजन अगर दे पाओगे तो हम मानेंगे, अगर रीजन नहीं दे पाओगे हम नहीं मानेंगे। चलिए एक एक को समझते हैं। फाइनल गुड्स क्या होते हैं? Refers to those goods which are used either for consumption और फॉर इन्वेस्टमेंट। ऐसे गुड्स जिसको या तो कंजप्शन के लिए लिया जाए या तो इन्वेस्टमेंट के लिए लिया जाए, उसको बोलते हैं दोस्तों यहाँ पे फाइनल गुड्स। अगर इंटरमीडिएट गुड्स की बात करता हूं तो बोलता है it refers to those goods which are used either for resale. क्या करना है भैया, उसको रीसेल करना, किसी से खरीदा और किसी को बेच दिया, और for further production in the same year, एक ही साल में या तो उस पर किसी को बोल दिया भैया काम करो और इसको फिनिश गुड्स बनाओ। अगर एक साल में यूज नहीं हुआ तो ये फाइनल गुड्स की कैटेगरी में चले जाएगा, ये इंटरमीडिएट गुड्स की कैटेगरी में नहीं रहेगा दोस्तों। तो इस तरीके से चीजें हम लोग को यहाँ पे समझ में आती है भाई कि ये गुड्स होते क्या है, किस तरीके से यहाँ पे काम करते हैं। अब जैसे ही हम लोग आते हैं, milk purchase by restaurant is an intermediate goods because it is purchase for reselling. उससे कोई प्रोडक्ट बना के बना के वो बेचना चाहता है, इसीलिए मिल्क को जो है हम लोग यहाँ पे मानेंगे दोस्तों इंटरमीडिएट गुड्स। क्यों? क्योंकि उसका फाइनल कंजप्शन नहीं हुआ, उस पर अभी प्रोसेसिंग बाकी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन स्क्रीन पे आ चुका है। Describe the four major sectors in an economy according to the macroeconomics point of view. चार सेक्टर्स बताइए मैक्रो इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए एक एक सेक्टर की हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले आते हैं हाउस होल्ड सेक्टर, मतलब कि हम लोग जो चीजों को बना के देने का काम करते हैं। मेनली हम लोग ओनर होते हैं फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के। हमारा मन होगा तो हम बहुत अच्छा बनाएंगे, और अगर मन खराब हो गया, पैशन खत्म हो गया हमारा काम करने का, तो हम काम अच्छे से नहीं करेंगे। इसको कहीं ना कहीं बोला जाता है household sector. Engage in the consumption of goods and services, but हम लोग बनाते भी है और दूसरा हम लोग चीजों का कंजप्शन भी करते हैं। दूसरा होता है प्रोड्यूसर सेक्टर, जिसको हम लोग फर्म्स ही कह सकते हैं। फर्म्स वो जगह जहां पे चीजों को प्रोड्यूस किया जाता है दोस्तों। Engage in the production of goods and services, मतलब यहां सारे फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन को यूज किया जाता है दोस्तों। तो इस तरीके से दो सेक्टर हमें समझ में आया। तीसरे सेक्टर पे आते हैं गवर्नमेंट सेक्टर। दोनों ही जिस पे डिपेंडेंट हो उसको कहा जाता है यहाँ पे गवर्नमेंट सेक्टर, मतलब हाउस होल्ड भी डिपेंडेंट है और फर्म भी दोस्तों यहाँ पे डिपेंडेंट है। Engage in such activities which are related to the taxation and the subsidies. अब गवर्नमेंट का मेन काम क्या है भैया, टैक्सेस और सब्सिडीज की बात करना। टैक्सेस का मतलब गवर्नमेंट ने जो कंपलसरी फीस चार्ज करके रखी है, या तो वो डायरेक्ट फॉर्म में हो सकती है या तो वो इनडायरेक्ट फॉर्म में हो सकती है, उसको कहा जाता है टैक्सेशन। और टैक्सेशन का पूरा काम जो है सिर्फ गवर्नमेंट के पास रहता है।
अगर मैं सब्सिडीज की बात करूं तो सब्सिडीज का मतलब होता है discount given by the government. अब सरकार डिस्काउंट क्यों दे रही है, क्यों? क्योंकि ये यहाँ पे उसको क्या करना है भाई, डेमोक्रेटिक कंट्री में लोगों के बारे में सोचना है। अगर एलपीजी सिलेंडर बहुत महंगा कर देगी तो लोग खाने का, खाने की दिक्कत हो जाएगी ना, खाना कैसे बनाएंगे। तो इसीलिए उन लोगों ने कहा कि एलपीजी सिलेंडर को हम सस्ता करते हैं, मगर यहाँ सस्ता तो नहीं करा गया, बट उसकी एमआरपी जो है उसमें आपको सब्सिडी दे दी गई। जैसे फॉर एग्जाम्पल किसी ने ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज अगर पे कर दिए तो उसके अकाउंट में थ्री हंड्रेड रुपीज सब्सिडी आ जाएगी, तो एक्चुअली में उसको कितने का पड़ा, नाइन हंड्रेड रुपीज का। और ये गवर्नमेंट सीधे उस बंदे के अकाउंट में डालेगी जिसको बोलते हैं डायरेक्ट बेनिफिशियरी ट्रांसफर। तो इस तरीके से गवर्नमेंट जो है टैक्सेशन और सब्सिडीज पॉलिसीज को यूज कर रही है। रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड की बात करें तो हमारी कंट्री के बाहर जितने भी लोग हैं वो सारे के सारे रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में आते हैं। ओके, या हम लोग इसको अब्रॉड कह सकते हैं। एंगेज इन एक्सपोर्ट और इंपोर्ट, बट ये किस काम में इन्वॉल्व है भाई, या तो एक्सपोर्ट में इन्वॉल्व है या तो ये इंपोर्ट में दोस्तों यहाँ पे इन्वॉल्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम आ रहे हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे, distinguish between stock and flow. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये आता ही आता है दोस्तों। Between net investment and capital, which is a stock and which is a flow. अब बताना है भैया कौन सा स्टॉक है कौन सा फ्लो है। Compare net investment and capital with water in a tank. ठीक है, सबसे अच्छा एग्जांपल तो दिमाग में ये रखो, घर के ऊपर जो वाटर टैंक रखा है वो हमेशा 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 वो स्टॉक होगा। घर में जो टैप लगा हुआ है जिससे पानी को आप कंट्रोल करते हैं, भाई ज्यादा चाहिए कम चाहिए, वो सब चीजें जो है दोस्तों किसमें आती है, वो सब चीजें आती है आपके फ्लो में। ठीक है ना, चलिए समझते हैं एक एक चीजों को। Stock is that quantity of an economic variable which is measured at a particular point of time. Stock वो चीज जो एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे मेजर की जाए उसको कहा जाता है यहाँ पे stock. Particular point of time ये याद रखना है एग्जाम में। Stock has no time dimension, मगर स्टॉक के पास कोई टाइम डायमेंशन नहीं है। टाइम डायमेंशन का मतलब इसको कब मेजर करना है ये कोई तय नहीं है, मगर एक दिन कभी ना कभी आप उसको करोगे। Flow is that quantity of an economic variable which is measured during the period of time. वहां देखिए पॉइंट ऑफ टाइम था और यहाँ पीरियड ऑफ टाइम है, कभी भी कहीं पे भी किसी भी जगह इसको मेजर किया जा सकता है। That's why it is known as period of time. Flow has time dimension. Flow का क्या होता है भैया, टाइम डायमेंशन होता है, एक पर्टिकुलर टाइम पे आप इसको मेजर करने वाले हैं। एज पर आवर, एक दो हम लोग पर आवर के हिसाब से, पर डे के हिसाब से या तो पर मंथ के हिसाब से, मतलब कि यहाँ पे कहीं ना कहीं फ्लो में थोड़ी सी रिजिडिटी आ जाती है दोस्तों। ओके, चलिए समझते हैं आगे। Net investment is a flow variable. Net investment जो है कहीं ना कहीं फ्लो वेरिएबल है। And capital is a stock variable. यहां डिफरेंस समझ में आ रहा है कि नेट इन्वेस्टमेंट जो है फ्लो वेरिएबल क्यों है, क्योंकि ये पीरियड ऑफ टाइम में कभी भी हो सकता है, बट कैपिटल जो है स्टॉक है क्योंकि ये पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे हो सकता है। Flow of water in a tank is flow. अब यही पानी जो वाटर टैंक में जा रहा है वो फ्लो होगा क्योंकि वो धीरे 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 करके बढ़ता चला जाएगा, because it is measured Per unit of time period. क्यों? क्योंकि ये टाइम पीरियड के हिसाब से काम कर रहा है। आधे घंटे में कितनी टंकी भर गई, 20 मिनट में कितनी भर गई, 30 मिनट में, 35 मिनट में, 40 मिनट में, तो पीरियड ऑफ टाइम के हिसाब से कैलकुलेशन हो रहा है। इसीलिए वाटर टैंक में जो पानी जा रहा है वो यहाँ पे फ्लो कॉन्सेप्ट है दोस्तों। Whereas stock of water in a tank is stock because it is measured at a point of time. वो जितना पानी रखा है वो उतना का उतना ही रहेगा अगर उसमें कोई चेंज नहीं किया जाए। इसीलिए इसको हम लोग कहेंगे पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे हम लोगों ने इसको मेजर किया है। अब अगर आगे बात करते हैं, capital is like a stock of water in the tank at a point of time. Capital भी कहीं ना कहीं यहाँ पे एक स्टॉक है, क्यों? क्योंकि ये वाटर टैंक में एक पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे काम कर रहा है। Investment on the other hand is like a flow और वाटर इन द टैंक, और ये किस तरीके से काम करेगा? फ्लो की तरह काम करेगा। क्यों? क्योंकि ये कैसे काम करेगा भाई? तो ये पीरियड ऑफ टाइम की तरह काम करेगा, मतलब पीरियड चलता रहेगा और काम होता रहेगा। ऐसी और वीडियोस के लिए बने रहिए। Thanks for watching all.